अगर आपके शत्रु ने आपका जीना मुहाल कर रखा है, अगर आप दुश्मन के चंगुल में बुरी तरह से फंस चुके हैं, आपको उम्मीद की कोई भी किरण नजर नहीं आ रही है, अगर कोई शत्रु आपको बहुत परेशान कर रखा है, दुश्मन ने आपको मृत्यु तुल्य कष्ट दे रखा है, तो साथियों अब आपको आशा की किरण मिलने वाली है। आज मैं आपको एक ऐसा उपाय बताने जा रहा हूं जिसको करने के बाद आप बड़े से बड़े शत्रु के चुंगल से बाहर निकल सकते हैं। कोई भी शत्रु आपका एक बाल भी हिला नहीं पाएगा, ये मैं पंडित नितिन शास्त्री आपको विश्वास दिलाता हूं। उम्मीद रखिए, हौसला रखिए, आप अपनी इस सिचुएशन से बाहर निकलोगे, ये मेरा आपको भरोसा है। कई लोग बुरी तरह से शत्रुओं के चंगुल में फंस जाते हैं। तंत्र मंत्र टोना टोटका किया कराया, ना जाने कई लोग ये बुरी चीजें करके दूसरे को परेशान करने का काम करते हैं। कई बार लोग अपने निजी स्वार्थ में इतने अंधे हो जाते हैं कि वो दूसरे का सही गलत, अपना खुद का सही गलत नहीं पहचान पाते। क्योंकि अगर आप अपने निजी स्वार्थ के लिए किसी का बुरा कर रहे हो तो याद रखना आप कभी सुख से नहीं रह पाओगे। प्यारे साथियों, आज मैं दुश्मन से छुटकारा पाने का या दुश्मन को जड़ से खत्म करने का एक ऐसा उपाय आपको बताने वाला हूं जिसको करने पर आप बड़े से बड़े दुश्मन से छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन मेरी एक बात याद रखिएगा, ये उपाय तभी काम करेगा अगर आप सचमुच में किसी प्रॉब्लम में हैं या सचमुच में किसी शत्रु ने आपको परेशान कर रखा है, किसी दुश्मन ने आपको बांध दिया है, आपको कोई किरण नजर नहीं आ रही है, आप अपनी रक्षा करना चाहते हो, अपने आप को शत्रु से बचाना चाहते हो, तब ये उपाय काम करेगा। लेकिन अगर आप जानबूझकर किसी का बुरा करने के लिए इस उपाय की करने की सोचोगे तो याद रखिए आप संकट में पड़ जाओगे। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, किसी अच्छे व्यक्ति के ऊपर या जानबूझकर गलत नियत से इस उपाय को करने की सोचना भी मत, नहीं तो आपका नुकसान हो जाएगा। ये वार्निंग मैं आपको पहले दे रहा हूं। ये उपाय केवल वही लोग करेंगे जिनको दुश्मन ने मृत्यु तुल्य कष्ट या बहुत बेचैन कर रखा है। परमात्मा कहते हैं कि अपनी खुद की रक्षा करने के लिए आप उपाय करें, लेकिन जानबूझकर किसी दूसरे का बुरा करने के लिए कोई क्रिया नहीं करनी चाहिए। तो चलिए शंकर भगवान को प्रणाम करते हुए आज के एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्युर्मोक्षीयमामृतात्। बोलिए शंकर भगवान की जय। तो प्यारे बंधुजनों, मैं पंडित नितिन शास्त्री Jyotish Miracle पर आप सभी भक्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं और उम्मीद करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और भगवान भोलेनाथ की कृपा आप सभी के ऊपर बनी रहे। अब मैं आपको शत्रु मुक्ति का एक ऐसा उपाय बताने जा रहा हूं जिसका परिणाम आपको बहुत जल्द मिलेगा। कितना ही टाइम से शत्रु के चंगुल में चाहे आप फंसे हो, चाहे कितना ही बड़ा दुश्मन उसने चाहे आपके ऊपर कुछ टोना टोटका, कोई तंत्र मंत्र करवा रखा है, आप उन सभी से बाहर निकल जाओगे, ये मेरा आपको विश्वास है। इस उपाय को आप करके देखना। तो ये उपाय आपने रविवार या मंगलवार को करना है। एक कांटेदार वृक्ष की पत्ती आपने लेकर आनी है। कांटे वाला कोई पेड़ होता है, जैसे गुलाब हो गया या अनार का पेड़ हो गया या बेरी का पेड़ हो गया, कोई भी ऐसा वृक्ष जो कांटेदार हो उसकी आपने एक पत्ती लेकर आनी है रविवार या मंगलवार के दिन।
अब आपने तुलसी का पौधा जहां पर लगा हो वहां पर तुलसी की जड़ के पास से थोड़ी मिट्टी उठा लेनी है। अगर काली मिट्टी कहीं से मिल जाए तो वो सबसे बेस्ट रहेगी। अगर काली मिट्टी ना मिले तो तुलसी की जड़ के पास से थोड़ी मिट्टी आप उठा लेंगे। अब आपने उस पत्ते को और उस मिट्टी को अपने लेफ्ट हैंड में रख लेना है, मिट्टी और वो पत्ता। उसके बाद आपने जो कनिष्ठिका उंगली होती है, सबसे छोटी उंगली जो होती है, वो उस मिट्टी में आपने घुमानी है और उस शत्रु का नाम अपने मन में बोलना है जिसने आपको परेशान किया हुआ है। उसके बाद अब आपने इस मिट्टी को और ये जो पत्ता है इसको नीचे भूमि पर डाल करके और पैर से इस मिट्टी को कुचल देना है, यानी कि पैर से इस मिट्टी को रगड़ देना है। ये क्रिया आपको करनी है किसी भी रविवार या मंगलवार के दिन। इस उपाय को जैसे ही आप करेंगे, कुछ दिनों में इसके परिणाम आपको मिलेंगे और आपका जो भी शत्रु, जो भी दुश्मन, चाहे वो कितना ही बड़ा अपने आप को बलशाली कहता हो, वो कुछ ही दिनों में आपके मार्ग को छोड़ने पर मजबूर हो जाएगा। वो दुश्मन जीवन में दोबारा कभी आपको कोई कष्ट, कोई पीड़ा पहुंचाने की सोचेगा भी नहीं। शत्रु मुक्ति का ये इतना जबरदस्त उपाय है। आपका कर्तव्य है ज्यादा से ज्यादा इस एपिसोड को शेयर करें ताकि इंपॉर्टेंट जानकारी अन्य भक्तों तक भी पहुंच सके। अगर आपका कोई प्रश्न है तो कमेंट करेंगे। जय माता की।